माँ।
आ गया बेटा ऑफ़िस से। आ जा बेटा बैठ। बहू, पानी लाना तो राहुल आ गया ऑफ़िस से। और बेटा, कैसा रहा ऑफ़िस का आज का दिन?
अच्छा था माँ। ये लो माँ सैलरी, आप अपने हिसाब से खर्च करना।
अच्छा बेटा, खुश रहे बेटा, जुग जुग जी। आज के ज़माने में भी मेरा बेटा श्रवण कुमार है, जो अपनी पूरी की पूरी तनख्वाह अपनी माँ के हाथों में देता है।
माँ, आपको नहीं दूँगा तो किसे दूँगा? आपने मुझे पढ़ा लिखा के काबिल बनाया है तो इस पर तो आपका ही हक है ना। अच्छा माँ, मैं फ्रेश होकर आता हूँ। अरे तुम यहाँ कमरे में क्या कर रही हो? मेरे लिए चाय बना दो ना, बहुत थक गया हूँ।
वो सब तो बाद में, पहले आप मेरी बात सुनिए।
क्या हुआ, तुम इतने गुस्से में क्यों हो?
राहुल, मैं एक बात साफ़ साफ़ तुम्हें कह रही हूँ, अगर ये घर बर्बाद हुआ ना तो सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी माँ की वजह से होगा। आप मेरी बात मानो या ना मानो, लेकिन एक बात तो पक्की है, माँ जी बहुत ज़्यादा फिजूल खर्ची करती हैं। और एक आप हो जिसको कुछ समझ ही नहीं आता है। सैलरी आई नहीं कि सारे के सारे पैसे माँ जी को पकड़ा दिए। अरे कुछ थोड़े बहुत पैसे मुझे दे दोगे तो क्या बिगड़ जाएगा?
प्रिया, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? मेरी माँ ने बचपन से सहेज सहेज कर एक रुपया हम लोगों को पढ़ा लिखा के इतना काबिल बनाया है, तब तो माँ ने घर बर्बाद नहीं किया, और आज तुम बोल रही हो कि माँ घर बर्बाद कर रही है। क्या पागलपन है ये?
जी हाँ, बिल्कुल सही कह रही हूँ। पहले ना तुम्हारे पापा कमाते थे, लेकिन अब तो तुम्हारे पापा है नहीं, पर लोग सुधार गए हैं, और कमाने वाले कौन हो घर में? सिर्फ़ तुम। और इसीलिए माँ जी को तुम्हारे कमाए पैसों की कोई वैल्यू नहीं है, समझे आप?
प्रिया, लगता है ना तुम्हारा दिमाग खराब हो गया। और खबरदार अगर मेरी माँ के बारे में तुमने कुछ उल्टा सीधा बोला तो। अगर तुम्हें फिजूल की बातें करनी है ना तो अपने आप से करो, मुझसे नहीं। जा रहा हूँ मैं हॉल में, तुम्हारा बकवास सुनने का मेरे पास कोई टाइम नहीं है।
हम्म, जाओ जाओ राहुल जी, मेरा नाम भी प्रिया है, प्रिया। अगर इस घर में वो दिन मैं नहीं लाई ना तो मेरा नाम बदल देना कि जब तुम खुद आगे होकर मुझे इस घर की मालकिन बनाओगे और अपनी सैलरी के सारे के सारे पैसे मेरे हाथ में दोगे।
जी सर। हाँ जी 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 सर, मैं अभी भेजता हूँ आपको मेल। जी।
राहुल, आप चलो मेरे साथ।
नहीं यार, अभी तो मैं नहीं चल सकता तुम्हारे साथ, मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट मेल करना है मेरे सर को।
मेल वेल बाद में करना, पहले तुम मेरे साथ चलो।
अरे यार, ये क्या ज़बरदस्ती है, मेरा हाथ पकड़ के क्यों ले जा रही हो तुम? ये क्या कर रही हो तुम प्रिया, मेरा हाथ पकड़ के इस तरह हॉल में क्यों लेके आई हो? तुम्हें पता है ना मैं कितना इंपॉर्टेंट काम कर रहा था ऑफिस का।
मैं यहाँ आपको कुछ दिखाने के लिए लेके आई हूँ, चुपचाप खड़े रहो और वो देखो। तुम यहीं दूर से खड़े होकर देखो कि माँ जी क्या करती हैं। मैं भी माँ जी के पास से आती हूँ। तुम्हें तो मेरी बातों पे भरोसा नहीं है ना? आज ना मैं आपके सामने दूध का दूध और पानी का पानी कर दूँगी। अब चुपचाप यहीं खड़े रहो, आती हूँ मैं।
क्या कर रही हैं आप माँ जी? मैं देख रही हूँ माँ जी, आजकल आप मोबाइल पे कुछ ज़्यादा ही लगी रहती हैं। कुछ पसंद आ गया क्या आपको? कुछ खरीद रही हैं? अरे नहीं नहीं बहू, मैं तो बस बाल्टी देख रही थी, बाथरूम की बाल्टी टूट गई है तो सोच रही थी कौन मार्केट जाए ऐसी धूप में, ऑनलाइन ही मंगा लेती हूँ। देख कितनी सुंदर लग रही है। पर माँ जी बाल्टी तो बहुत सुंदर है, पर काफ़ी महंगी है। आप मार्केट में इसे दो ढाई सौ में ले सकती हैं, और अगर आप नहीं चल पा रही हैं तो अब मुझे बता दीजिए, मैं दिला देती हूँ आपको अच्छी सी बाल्टी। अरे नहीं नहीं बहू, बाल्टी तो मैं ऑनलाइन ही लूँगी, तो भी कहाँ परेशान होगी धूप में। ठीक है माँ जी, जैसी आपकी मर्जी। आखिर घर चलाने की जिम्मेदारी आप पे है, मालकिन तो आप ही हैं, होगा वही जो आप चाहेंगी। देखा, बोला था ना आपकी माँ को कितना फिजूल खर्ची करने का शौक है। जो चीज़ 200 में मिल सकती है उसके लिए 600 रुपये खर्च करने के लिए तैयार है, लेकिन आपको तो मेरी बातों पर यकीन ही नहीं हो रहा था। अब देख लिया ना आपने। देखा, मैंने कहा था ना कि आपकी माँ कितनी फिजूल खर्ची करती है। अगर ऐसा ही चलता रहा ना तो इस घर को बर्बाद होने में देर नहीं लगेगी।
लेकिन प्रिया, तुम ही बताओ मैं क्या करूं, माँ की फिजूल खर्ची को कैसे रोकूं?
अरे ये तो बहुत सिंपल है, आप माँ को जो खर्चे के पैसे देते हैं वो मुझे दे दीजिए, सिंपल। एक महीने आप मैं चला के दिखाती हूँ आपको, फिर देखना आप घर का बैलेंस ना कर दिया ना तो मेरा नाम प्रिया नहीं।
चलो फिर ठीक है, इस महीने की सैलरी मैं तुमको देता हूँ, देखता हूँ तुम कैसे घर चलाती हो। माँ, इस महीने ज़रा हाथ टाइट है, सैलरी भी थोड़ी कम आई है, तो इसलिए मैंने ना इस महीने की सैलरी प्रिया को दे दी है खर्चे के लिए। आपको कुछ ज़रूरत हो तो प्रिया को बोल देना, वो आपको दे देगी पैसे। ज़्यादा फिजूल खर्चे के लिए पैसे नहीं है इस महीने।
हाँ हाँ बेटा, बिल्कुल सही किया तूने। अरे अच्छी बात है ना जो प्रिया बहू अभी से अपनी जिम्मेदारियां समझ रही है। अरे मैं कितने दिन तक घर को संभालूंगी, आखिर आगे चलकर उसे ही तो संभालना है घर। अभी से अगर वो अपनी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार है तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है बेटा। अरे बहू सुन। हाँ माँ जी, क्या हुआ? अरे बहू, मेरी कमर में बहुत दर्द है और मेरी दवाइयाँ भी ख़त्म हो गई हैं, तो सोच रही थी डॉक्टर के पास चली जाऊँ, एक बार दिखा के और दवाई ले आती हूँ। मेरे पास पैसे नहीं है डॉक्टर को देने के लिए, इसलिए तू चल मेरे साथ, तो फीस वगैरह जो भी लगे वो तू दे देना। अरे माँ जी, कहाँ आप डॉक्टर के चक्कर लगा रही हैं, पैसे बर्बाद कर रही हैं, आपको क्या ज़रूरत है दवाइयों की? ऐसे ही तो आप फिट फाइन लग रही हैं, शुगर भी आपका कंट्रोल में ही है। ज़्यादा दवाइयाँ वैसे भी शरीर के लिए नुकसान ही करती हैं। अब मैं आपकी दवाइयाँ कम करूँगी और आज से आप कोई दवाइयाँ नहीं खाएंगी। अरे बहू, लेकिन बिना दवाइयों के मैं एक भी दिन कैसे? अरे माँ जी, आप क्यों चिंता करती हैं, मैं करूँगी ना आपकी देखभाल, मैं सेवा करूँगी आपकी। आपको डॉक्टर के यहाँ पैसे खर्च करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है बहू, जैसी तुम्हारी मर्जी।
<laughs> अब आएगा ऊँट पहाड़ के नीचे, बड़ी चली डॉक्टर को दिखाने।
माँ, आज आप यही हॉल में ही सो गई, आप कमरे में जाके आराम कीजिए ना। माँ माँ, अरे माँ तो बेहोश है, क्या हो गया माँ को? प्रिया जल्दी आओ, माँ को क्या हो गया है? तुम हॉस्पिटल पहुंचो, मैं माँ को लेके हॉस्पिटल ही जा रहा हूँ। माँ बेहोश है, पता नहीं क्या हो गया माँ को। अरे डॉक्टर साहब, क्या हुआ माँ को? माँ बेहोश कैसे हो गई? देखिए, आपकी माँ का शुगर बहुत हाई है और इसी कारण उन्हें चक्कर आ गया है। लेकिन डॉक्टर साहब, माँ का शुगर हाई कैसे हो गया? क्या आजकल आप माँ की दवाइयों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं? अरे राहुल जी, ये आप कैसी बात कर रहे हैं? ध्यान तो मैं तब दूंगा ना जब आपकी माँ जी आएंगे मेरे पास चेकअप कराने। क्या मतलब है आपका? हाँ राहुल जी, आपकी माँ पिछले एक महीने से मेरे पास ना चेकअप के लिए आई हैं और ना ही वो पिछले एक महीने से दवाइयाँ ले रही हैं, क्योंकि मैंने जो दवाइयाँ दी थी वो एक महीने पहले तक ही दी थी, तो उसके बाद तो लेने आई नहीं दोबारा। क्या माँ एक महीने से दवाइयाँ नहीं ले रही है? घबराने की देखिए कोई बात नहीं है, मैंने इंजेक्शन दे दिया है, अब वो बहुत जल्दी होश में आ जाएंगी और दवाइयाँ भी आप ले लीजिएगा, है ना। आप अपनी माँ को थोड़ी देर में घर ले जा सकते हैं। जी डॉक्टर साहब, thank you. आइए माँ, बैठिए आराम से। माँ, सबसे पहले मुझे एक बार साफ साफ बताइए कि आपने दवाइयाँ क्यों बंद कर दी?
अरे बेटा, उम्र हो गई है, कितनी दवाइयाँ खाऊंगी, अब तो जी भर गया है, दवाइयाँ खाने का मन ही नहीं करता, इसलिए बंद कर दी दवाइयाँ। हाँ और नहीं तो क्या, सही तो कह रही हैं माँ जी। अरे इस उम्र में कितनी दवाइयाँ खाएंगी।
क्या? प्रिया, तुमने माँ की दवाइयाँ बंद करी?
मैं नहीं जी, मैं मैं क्यों बंद करूंगी माँ जी की दवाइयाँ? मैं मैं तो बल्कि माँ जी को बोल रही थी कि डॉक्टर को दिखाए आओ, दवाइयाँ ले आओ, माँ जी ही नहीं गई।
प्रिया, बस भी करो, कितना झूठ बोलोगी? कितना भरोसा किया था मैंने तुम पे कि तुम इस घर गृहस्थी को अच्छे से संभालोगी, लेकिन तुमने पैसे बचाने के लिए मेरी माँ की हेल्थ के साथ समझौता किया, उनकी दवाइयाँ बंद करी। निकल जाओ मेरे घर से, मुझे तुम्हारी शक्ल नहीं देखनी है। अरे तुम्हें तो मुझे अपनी पत्नी कहते हुए भी शर्म आती है।
मुझे मुझे माफ़ कर दीजिए राहुल जी, मुझसे गलती हो गई, पैसे बचाने के चक्कर में मैं ये सब सोच ही नहीं पाई।
चुप करो तुम अपनी ये बकवास। और माफ़ी ना गुनाहों के लिए नहीं मिलती है, अनजाने में की हुई गलतियों के लिए मिलती है, और तुमने तो जानबूझकर ये गुनाह किया है। निकल जाओ मेरे घर से।
प्लीज राहुल जी, मुझे माफ़ कर दीजिए, मुझे एक मौका दीजिए, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, लेकिन मैं आपसे वादा करती हूँ दोबारा आपको शिकायत का मौका नहीं दूंगी।
मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी है, तुम इस घर से बस चली जाओ।
अरे बेटा, माफ़ कर देना बहू को। अरे गलतियां इंसान से ही होती हैं, बहू से भी हो गई, आखिर वो भी तो इंसान है। तुझे मेरी कसम है, अगर तूने बहू को माफ़ नहीं किया ना और बहू को इस घर से निकाला तो मेरा मरा हुआ मुंह देखेगा, समझा?
मुझे माफ़ कर दीजिए माँ जी, मैंने आपके साथ इतना गलत किया, फिर भी आप मुझे इस घर में रोकने के लिए अपने बेटे को अपनी कसम तक दे दी। मुझे माफ़ कर दीजिए माँ जी, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई। मैं वादा करती हूँ कि दोबारा शिकायत का कभी मौका नहीं दूँगी। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये कहानी अच्छी लगी होगी। अगर आपको कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें और आपका कमेंट करें। मिलते हैं नई कहानी के साथ नए वीडियो में। तब तक आप सभी अपना ख्याल रखिए।